नमस्कार दोस्तों, welcome to BiharCivils, मैं हूं Alok Singh. तो देखिए 2021 में बिहार मना रहा है बिहार का जो विधानसभा भवन है यानी विधानसभा बिल्डिंग है उसका सौवां साल। जी हाँ, सेंचुरीज हो चुका है इस बिल्डिंग का। आप यहाँ पे एक लुक देख पाओगे जो कि बिल्कुल चकमका रहा है सेलिब्रेशन से। और इसमें इनवाइट किया गया है fourteenth president of India Ramnath Kovind को एज अ चीफ गेस्ट। तो इस बिल्डिंग का इतिहास हम जानेंगे इस video में और भी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो चलिए without further delay let's start. The Times of India का आर्टिकल आप देख पाओगे, President Ramnath Kovind to participate in the centenary celebration of Bihar Vidhan Sabha building. यहाँ पे आप देख पाओगे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का welcome कर रहे हैं एयरपोर्ट पर जो हमारे राज्यपाल हैं फागू चौहान और जो हमारे मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार। तो जिस भवन की हम बात कर रहे हैं जिसका सौवां साल सेलिब्रेट किया जा रहा है, उसका नाइट लुक आप देख पाओगे काफ़ी जगमगा रहा है, बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद बिहार में प्रस्थान कर चुके थे 20 अक्टूबर 2021 को और ये यहाँ से चले गए, यानी कि दो बीस अक्टूबर को ये रहे पटना में, 21 को रहे और 22 अक्टूबर 2021 को ये फिर से दिल्ली चले गए रामनाथ कोविंद। ये डेट मैं इसलिए मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि BPSC काफ़ी बार पूछ चुका है डेट से रिलेटेड क्वेश्चन। तो 21 अक्टूबर को बिहार विधानसभा बिल्डिंग का सेलिब्रेशन था, सौवां साल का सेलिब्रेशन ये चल रहा था, इसमें ये एज ए चीफ गेस्ट शामिल हुए। लेकिन ये सिर्फ इस सेलिब्रेशन में ना शामिल हुए बल्कि पटना में बहुत से इम्पॉर्टेंट जगहों को इन्होंने विज़िट किया, जैसे बुद्धा स्मृति पार्क को इन्होंने विज़िट किया, जो महावीर मंदिर है पटना जंक्शन पे उसको विज़िट किया, और भी कुछ इम्पोर्टेंट प्लेसेस जो बिहार में पटना में हैं उसको इन्होंने विज़िट किया। ठीक है, राष्ट्रपति ने कहा कि बिहारी कहे जाने पर सुखद अनुभूति होती है। एक्चुअली क्या है कि जो रामनाथ कोविंद हैं ये जब राष्ट्रपति बने थे उससे पहले ये दो सालों तक बिहार के गवर्नर थे। जी हाँ, ये बिहार के गवर्नर थे दो सालों तक। उसके उस वक्त ही, मतलब बिहार में जब गवर्नर थे उस वक्त ही ये राष्ट्रपति के लिए इन्हें सेलेक्ट किया गया था और ये राष्ट्रपति के तौर पर अपॉइंट कर दिए गए थे। तो इन इसलिए ये खुद को काफ़ी इमोशनली अटैच मानते हैं बिहार से। ये यहाँ पे आया, इन्होंने कहा छठ पूजा अब ग्लोबल फेस्टिवल बन चुका है।
जो छठ पूजा का जिक्र इन्होंने किया और उन्होंने कहा कि कुछ दिन बाद ही हम लोग दिवाली और छठ मनाएंगे। छठ पूजा अब ग्लोबल फेस्टिवल बन चुका है। नवादा से न्यू जर्सी तक और बेगूसराय से बॉस्टन तक छठी मैया की पूजा कर करने का पैमाना मिलता है हमें, बड़े पैमाने पर ये किया जाता है। और जब रामनाथ कोविंद विधानसभा के बिल्डिंग में सेलिब्रेशन में शामिल होने के लिए गए तो उसके पहले इन्होंने बोधि ट्री लगाया। ये यहाँ पे आप देख सकते हो बोधि ट्री जो कि बोध गया से लाया गया था, इसलिए ही तो इसका भी इम्पोर्टेंस है। बोधि ट्री क्यों? कि बोधि ट्री का जो है बिहार में ख़ास इम्पोर्टेंस है। आप ये लोगो देख पा रहे होगे, ये बोधि ट्री है जो कि बिहार सरकार का ऑफिशियल लोगो है, ठीक है। इस लोगो में आपको दिख रहा होगा कि ये बोधि ट्री है जो कि बुद्धिस्ट को डिनोट करेगा, बुद्धिस्ट जो रिलीजन है उसको डिनोट करेगा। और यहाँ पे ये जो माला आप देख देख पा रहे हो, जो जपने वाला माला होता है, और फिर ये स्वास्तिक देख पा रहे हो, ये हिंदू रिलीजन को डिनोट डिनोट कर रहा है। और ये जो ईंट वाला साइज देख रहे हो, ये ईंट वाला, ये जो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये बिहार लिखा हुआ है उर्दू में, तो यहाँ पे इस्लाम रिलीजन को डिनोट कर रहा है। मतलब तीनों धर्मों का यहाँ पे यूनाइट करके ये लोगो तैयार किया गया है बिहार का, ठीक है। तो इसके लिए ही ये काफ़ी इम्पोर्टेंस रखता है। और ऊपर से एक और चीज़, क्योंकि बिहार जो है, बिहार सरकार काफ़ी हरियाली को प्रमोट कर रही है, तो उस वो भी एक वजह यहाँ पे हो सकता है। इतना ही नहीं, राष्ट्रपति कोविंद ने शताब्दी स्मृति स्तंभ का शिलान्यास किया। अब शताब्दी स्मृति स्तंभ क्या है? तो क्योंकि सौ साल हो चुके हैं हमारे Vidhan Sabha Bhavan का, तो उसके याद में ये एक टावर की तरह बनाया जा रहा है, ठीक है। और इसको बनाने के लिए यहाँ पर शिलान्यास कर दिया गया। याद रखिए, ये शिलान्यास किया गया है, उद्घाटन नहीं किया गया, यानी कि अभी बनने की शुरुआत होगी। और इस जो शताब्दी स्मृति स्तंभ जो ये होगा, ये स्तंभ का काफ़ी इम्पोर्टेंस होगा। ये पहले तो 25 फीट ऊंचा होगा और ये विधायी परंपरा का प्रतीक होगा। और इसके ऊपर ये जो टावर होगा, इसके ऊपर में 15 फीट ऊंचा धातु का एक बोधि वृक्ष बना होगा, ठीक है। इसके ऊपर में पंद्रह फीट ऊंचा बोधि वृक्ष बना होगा। और स्तंभ की, उसके साथ स्तंभ की कुल ऊंचाई कितना हो गया, ये पूरा मिला के चालीस फीट, ठीक है, ये याद रखिएगा। फिर इसमें बिहार की झलक होगी और नौ शाखाएं बिहार के नौ प्रमंडलों को बचा। अब इसमें नौ ब्रांचेस बनाए जाएंगे, ठीक है। जो बताएगा बिहार में को पता होगा नौ डिवीज़न होते हैं, बिहार को नौ डिवीज़न्स में बांटा गया है, नौ प्रमंडल, तो वो होगा। फिर एक सब डिवीज़न भी होगा, क्या कि सब मतलब शाखाएं जो एक छोटे शाखाएं भी होगी वो अड़तीस शाखाएं होंगी कि अड़तीस जो है बिहार के अड़तीस जिलों को डिनोट करेगा, ठीक है। फिर बिहार के सदस्यों के बराबर इसमें 243 पत्तियां लगाई जाएंगी, ठीक है। ये जो टावर है इसमें 243 पत्तियां लगाई जाएंगी, जो डिनोट करेगा कि जो हमारा बिहार विधानसभा का टोटल स्ट्रेंथ है 243 मेंबर का, ये डिनोट करेगा। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगा ये जब टावर बन के तैयार हो जाएगा। तो इस सेलिब्रेशन का कुछ पिक्चर आप देख पाओगे यहाँ पे। ये विधानसभा के हॉल में जो प्रोग्राम वगैरह रखा गया था उस उसका ये पिक्चर आप देख पाओगे। बिहार का लोकगीत यहाँ पे ये म्यूजिकल प्रोग्राम यहाँ पे चल रहा था। तो बिहार विधानसभा का ये जो बिल्डिंग है यहाँ पे आप देख पा रहे हो, काफ़ी यहाँ पे खूबसूरत पिक्चर आपको दिख रहा होगा। एक्चुअली में सात फरवरी 1901, सात फरवरी उन्नीस उन्नीस सौ इक्कीस, ठीक है, 1921 को ये बन के तैयार हो गया था। तो इसका उद्घाटन किया था उस वक्त के जो राज्यपाल थे, कौन थे उस वक्त के राज राज्यपाल? लॉर्ड सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। याद रखिएगा, जब ये कब की बात करी गई है, सौ साल पहले। इस भवन में कालांतर में कुछ विस्तार भी हुए, लेकिन इसकी मूल संरचना पर कोई असर नहीं पड़ा। अब यहाँ पे आप फट से क्वेश्चन पूछोगे, सर सात फरवरी 1921 को इसका सौ साल पूरा होगा, यानी कि 2021 में, यानी सात फरवरी 2021 में इसका सौ साल होगा। तो हम अभी सात सॉरी इक्कीस अक्टूबर को क्यों इसका सेलिब्रेशन कर रहे हैं? तो इसके पीछे भी रीज़न है। एक्चुअली में क्या है कि बिहार सरकार ने इस सेलिब्रेशन को दो बार मनाने की बात करी थी, यानी कि एक तो ऑलरेडी सात फरवरी 2021 में मनाया जा चुका है, ठीक है, बिहार विधानसभा के भवन का ये सेलिब्रेशन हो चुका है सौ सौवा साल का, ठीक है। उसके बाद ये दूसरा 21 अक्टूबर को इसका सेलिब्रेशन होना था। क्यों 21 अक्टूबर को? इसलिए क्योंकि 21 अक्टूबर ही वो दिन है जब कृष्णा सिंह, श्री कृष्णा सिंह का जन्मदिन मनाया जाता है। श्री कृष्णा सिंह कौन थे? ये थे हमारे पहले chief minister, first chief minister of Indian state Bihar, जो कि 1946 टू 61 तक रहे थे। और इनको एस के सिन्हा भी कहा जाता है, श्री बाबू के नाम से भी जाना जाता है और बिहार केसरी के नाम से भी हम इन्हें जानते हैं। यहाँ पे मुख्यमंत्री देख रहे हैं, यहाँ पे ट्रिब्यूट दे रहे हैं, ये भी आप देख पाओगे।
तो आप समझ गए कि इसको दो बार सेलिब्रेट किया जा रहा है, यानी 2021 तो जो 2021 है पूरा साल सौवां साल की तरह यूज़ किया जा रहा है और दो बार इसकी सेलिब्रेशन की गई, क्यों, किस रीजन से, तो आप समझ गए। और अभी तत्काल में जो बिहार विधानसभा है उसके स्पीकर कौन है, तो ये हैं विजय कुमार चौधरी, या सॉरी विजय कुमार सिन्हा। इसमें बहुत कन्फ्यूजन होता है। इसके पहले जो थे ना वो थे चौधरी, नाम सेम था, ठीक है, विजय कुमार चौधरी थे पहले, लेकिन अब विजय कुमार चौधरी नहीं है बल्कि विजय कुमार सिन्हा हैं। ये हैं विजय कुमार सिन्हा, ये हैं अभी इसके स्पीकर। अब इस बिल्डिंग की, इस भवन के कुछ इतिहास पर गौर करें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 जो आया था, अंग्रेज़ों ने लेकर आया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, उसके तहत बिहार एवं उड़ीसा को एक पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया था। कब मिला था? 1920 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत मिला था और 1920 में ये मिला था। आपको पहले से पता होगा कि पहले जो बिहार, उड़ीसा और जो बंगाल था, ये तीनों ही मिले हुए थे, एक साथ थे। लेकिन उसके बाद बिहार और उड़ीसा को अलग हो गया, ये पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया। अब ये बिहार नाम से ये जाना जाने लगा और ये पूर्ण राज्य हो, हो चुका था, ठीक है। तो पूर्ण राज्य का दर्जा मिलते ही बिहार में राज्यपाल की नियुक्ति हुई और इसके पहले जो बिहार में उपराज्यपाल हुआ करते थे, इसके पहले उपराज्यपाल हुआ करते थे, और जब इसको पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया तो इसमें राज्यपाल का नियुक्ति किया गया, गवर्नर का नियुक्ति किया गया। तो बिहार के पहले जो गवर्नर हुए वो हुए लॉर्ड सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आज़ादी के पहले की बात है, 1920 की बात है। अब आ, ये तो था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। अब बात करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आया, ठीक है, उसके तहत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत क्या किया गया, बिहार का जो विधानमंडल था ना उसको दो भागों में बांटा गया, एक विधानसभा और दूसरा विधान परिषद, ठीक है। जैसे आज आपको पता होगा कि बिहार का लेजिस्लेटिव असेंबली भी है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, ठीक है, दो सदनीय है यहाँ का विधानमंडल। तो उस वक्त ये ऐसे बांटा गया 1935 के तहत। अब बात करते कर लेते हैं बिहार के विधानसभा का जो बिल्डिंग है, बिहार के विधानसभा का जो भवन है उसका डिज़ाइन किसने किया था और ये को किस डिज़ाइन पे था, किस शैली पे बेस्ड था। तो डिज़ाइन किया था जो वास्तुविद था उस वक्त आर्किटेक्ट जो था ए एम मिलवुड, क्या नाम था, ए एम मिलवुड इसका आर्किटेक्ट है इस विधानसभा भवन के।
और ये किस शैली में बनाया गया है तो इतावली पुनर्जागरण शैली या फिर बोल सकते हैं इतावली रेनेसा आर्किटेक्चर। ठीक है, याद रखिएगा ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। में बनी यह इमारत कई मायनों में खूबसूरती को समेटे हुए है। इसमें समानुपातिक गणितीय संतुलन के साथ ही सादगी और भव्यता का समन्वय है। लंबे लंबे गोलाकार स्तंभ और अर्धवृत्ताकार मेहराब इसकी विशेषता है, जो प्राचीन रोमन शैली से प्रभावित है। इस आयताकार भवन में समरूपता का विशेष ख्याल रखा गया है। भवन के अगले हिस्से की बात की जा रही है जो प्लास्टर है, उसमें एक निश्चित अंतराल पर कट मार्क दिया गया है जो कि बेहद खूबसूरत है। दूसरी संरचनाओं से इसे अलग भी करते हैं। विशेषज्ञ इसे इंडो सारसेनिक शैली का मानते हैं। देखिए इसके जो फ्रंट में, मतलब इसके आगे जो है कट मार्क एक लगाया गया है, एक प्लास्टर है भवन के अगले हिस्से में एक प्लास्टर इस पर कट मार्क लगाया गया है, उसको सा इंडो सारसेनिक शैली में बनाया गया है। ठीक है, इंडो सारसेनिक शैली में उसके बारे में बोला जा रहा है, लेकिन जो ये पूरा भवन है वो इतावली रेनेसा आर्किटेक्चर का ही शैली है, तो ये भी याद रखिएगा। अब बिहार विधानसभा या बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली का जो बिल्डिंग है, यानी बिहार विधानसभा के अगर हम मेंबर्स के सदस्यों की बात करें तो 1952 में, उन्नीस सौ बावन में यहाँ इसका टोटल स्ट्रेंथ हुआ करता था, सदस्यों की संख्या हुआ करती थी 331। ठीक है, फिर वो वक्त आया 1977 का, 1977 में ये जो होने लगा 324 हो गया, 331 से अब घट के 324 मेंबर्स इसके होने लगे। फिर 2000 ईस्वी का वक्त आया जब बिहार का फिर से विभाजन हुआ और बिहार से झारखंड अलग हो गया। उसके बाद बिहार का जो बिहार विधानसभा का जो मेंबर का स्ट्रेंथ था, टोटल मेंबर का, वो 324 था, जो अब घट कर हो गया 243। और 243 ही अभी प्रेजेंट में जो टोटल स्ट्रेंथ है बिहार विधानसभा का वो है 243। और बिहार विधान परिषद यानी बिहार लेजिस्लेटिव काउंसिल का कितना है, वो है 75। ठीक है, तो ये दोनों में डिफरेंस ध्यान रखिएगा। तो ये था बिहार विधानसभा का सभा के भवन का इतिहास। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। और आप सभी को भी बिहार विधानसभा के सौवां साल होने पर कॉन्ग्रेचुलेसन। उसके साथ ही मैं ऐड करता चलूँ कि बिहार सिविल्स आपको प्रोवाइड करता है पूरे साल बिहार स्पेसिफिक करंट अफेयर्स दो फॉर्मेट में। पहला हमारा फॉर्मेट होता है मंथली कलेक्शन, दूसरा जो फॉर्मेट हमारा होता है वो होता है टॉपिक डिस्कशन। टॉपिक डिस्कशन के तौर पर जैसे मैं आज का वीडियो लेकर आ रहा हूँ, और बाकी आप चैनल पे चेक कर पाओगे। Thank you for watching BiharCivils, see you in the next video. जय हिंद।